तो एक सिंगल वेबसाइट के ऊपर आप कैसे मल्टीपल प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, मल्टीपल एफिलिएट प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए सबसे पहले आपको एक एफिलिएट प्रोडक्ट को चूज़ करना है। एंड एफिलिएट प्रोडक्ट को चूज़ करने के लिए आप किसी भी एफिलिएट नेटवर्क का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप क्लिक बैंक हुआ, जे विजू हुआ, वोरर प्लस हुआ, अमेज़ोन डॉट कॉम हुआ। तो आपको एक एफिलिएट नेटवर्क के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर एग्जांपल लेने वाले रिशो 24 का। तो हमने रिशो 24 के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है और इसके मार्केट प्लेस को ओपन कर लिया। जैसा आप इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे और इसके मार्केट प्लेस को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको एक एफिलिएट प्रोडक्ट को चूज़ कर लेना है। जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर एग्जांपल लेने वाले हैं हेल्थ एंड फिटनेस की नीच का, तो इसी के अनुसार हम यहाँ पर एफिलिएट प्रोडक्ट को चूज़ करेंगे। तो हेल्थ एंड फिटनेस को फाइंड करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर आना है, डिजिटल प्रोडक्ट्स इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर आपको हेल्थ एंड फिटनेस का ऑप्शन दिखाई दे जाएगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे प्रोडक्ट्स आएंगे। अब आपको यहाँ से एक प्रोडक्ट को चूज़ कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर मल्टीपल प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहता हूँ तो मैं कम से कम यहाँ पर तीन प्रोडक्ट्स को चूज़ करूँगा। जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर एग्जांपल लेने वाले कीटो की नीच का, तो इसी के अनुसार हम यहाँ पर तीन प्रोडक्ट्स को फाइंड करेंगे। जैसे कि पहला प्रोडक्ट हमें यहाँ पर मिलता है the ultimate keto meal plan. अगर मैं इस प्रोडक्ट को प्रमोट करता हूँ तो आपको यहाँ पर साफ मेंशन किया गया है कि आपको यहाँ पर पर सेल का फिफ्टी सिक्स डॉलर तक का कमीशन मिल जाता है। एंड दोस्तों, आप इस प्रोडक्ट के कार्ट कन्वर्जन को भी देख सकते हैं जो कि अराउंड ट्वेल्व परसेंट है। मीन्स अगर आप इस प्रोडक्ट के ऊपर वर्क करते हैं, इसको प्रमोट करते हैं और एक भी सेल को निकलवा लेते हैं तो ईजिली आप यहाँ पर पर डे के फिफ्टी सिक्स डॉलर तक को अर्न कर सकते हैं। तो पहला प्रोडक्ट हम यहाँ पर इसको चूज़ करने वाले हैं और इसको प्रमोट करने वाले हैं। दूसरे प्रोडक्ट का नाम है द कीटो स्नैक कुकबुक। ये भी एक डिजिटल ई बुक है। अगर हम इस ई बुक को प्रमोट करते हैं तो आपको यहाँ पर साफ मेंशन किया गया है कि आपको यहाँ पर पर सेल का सेवन डॉलर तक का कमीशन मिल जाता है। एंड दोस्तों, आप इस प्रोडक्ट के कार्ट कन्वर्जन को भी देख सकते हैं जो कि अराउंड एट परसेंट है, मीन्स कन्वर्टिंग प्रोडक्ट है। अगर आप इसको भी प्रमोट करते हैं तो आप इसको प्रमोट कर कर अच्छा खासा कमीशन अर्न कर सकते हैं। तो दूसरा हम इस प्रोडक्ट को यहाँ पर प्रमोट करने वाले हैं। अब हम यहाँ पर तीसरे प्रोडक्ट को चूज़ करने वाले हैं। तो आज के हमारे तीसरे प्रोडक्ट का नाम है ketogenic fat loss diet one zero one. ये भी कीटो की ई बुक है। अगर हम इस ई बुक को प्रमोट करते हैं तो हमें यहाँ पर ट्वेल्व डॉलर का कमीशन मिल जाता है।
मीन्स मान लो मैं यहाँ पर इस ई बुक को प्रमोट करूँगा, एक भी सेल को निकलवा लूँगा, तो ईजिली मैं यहाँ पर पर सेल का ट्वेल्व डॉलर तक कमीशन अर्न कर सकता हूँ। एंड दोस्तों इस प्रोडक्ट का कार्ट कन्वर्जन 5.5% है। वैसे अगर आप इस ई बुक को प्रमोट करते हैं डेफिनेटली आप यहाँ से बहुत सारी सेल्स निकलवा सकते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पर इस ई बुक को भी प्रमोट करने वाले हैं। अगर मैं यहाँ पर तीनों ई बुक को प्रमोट करता हूँ और तीनों को मैं सेल करवा लेता हूँ, तो ईजिली मैं यहाँ पर पर सेल का सेवेंटी डॉलर तक कमीशन अर्न कर सकता हूँ। मान लो मैं यहाँ पर दिन में दस सेल भी निकलवा लेता हूँ, तो ईजिली मैं यहाँ पर पर डे के सेवन हंड्रेड डॉलर तक को अर्न कर सकता हूँ। तो सिंपली हम यहाँ पर इन प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने वाले हैं। एंड दोस्तों जैसे कि मैं आपको अपनी हर वीडियो के अंदर रिकमेंड करता हूँ, जब भी आप किसी भी प्रोडक्ट को प्रमोट करें, जैसे कि मैं यहाँ पर इन तीनों प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहता हूँ, तो पहले आपको इन प्रोडक्ट के sales page and effort support page को ज़रूर चेक करना है, ताकि आपको आइडिया लग जाए कि प्रोडक्ट किसके बारे में है और कैसे आपको उसको प्रमोट करना है। एंड सपोर्ट पेज के अंदर आपको रिसोर्स मिल जाते हैं, जैसे कि आपको कंटेंट मिल जाता है, लैंडिंग पेजेस मिल जाता है, इमेजेस मिल जाती है, बहुत सारे कंटेंट आपको यहाँ पर मिल जाते हैं जिनका यूज़ कर कर आप अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हैं और आप अपने प्रोडक्ट्स को ईजिली प्रमोट कर सकते हैं। तो आपको सपोर्ट पेज को ज़रूर चेक करना है ताकि आप अपनी स्ट्रैटेजी को काफ़ी आसानी से बना लें। जैसे आप यहाँ पर अपने प्रोडक्ट को चूज़ कर लें, उसके बाद आपको अपने प्रोडक्ट्स की इमेज को डाउनलोड कर लेना है और इमेज को डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पर सपोर्ट पेज को यूज़ कर सकते हैं। सिंपली आपको इन प्रोडक्ट के सपोर्ट पेज को पर जाना है एंड वहाँ से आपको इन प्रोडक्ट की इमेजेस को डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर प्रोडक्ट की इमेजेस को डाउनलोड कर लें, उसके बाद आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है जिसका नाम है Google site dot com. Google site dot com basic website है जिसके माध्यम से हम यहाँ पर अपने प्रोडक्ट के लिए सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करने वाले हैं। तो सिंपली आपको गूगल साइट के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे आप गूगल साइट के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लें, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है ब्लैंक साइट, इसके ऊपर क्लिक कर दें। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड दोस्तों यहीं पर ही हम अपनी वेबसाइट को क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर अपनी वेबसाइट का नेम रखना है। तो आपको यहाँ पर चूज़ करना पड़ेगा कि आप अपनी वेबसाइट का कैसा नेम रखना चाहते हैं। तो वेबसाइट के नेम को क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे चैट जीपीटी का। तो सिंपली आपको चैट जीपीटी के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना। अब आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप से प्रॉम्प्ट टाइप करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर टाइप किया है, please suggest me professional website name, I want to promote keto product. तो यहाँ पर इसने मुझे बहुत सारे नेम दे दिए। अब आपको यहाँ से एक नेम को चूज़ कर लेना है और उसी के अनुसार आपको अपनी वेबसाइट का नेम क्रिएट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर इस नेम को चूज़ कर लेता हूँ, तो इसको मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इसको मैं यहाँ पर कुछ इस प्रकार से कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। अब आपको इसको एडजस्ट कर लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से एडजस्ट कर लेता हूँ, इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से सेट कर देता हूँ। अब आपको इसको कस्टमाइज़ कर लेना है, तो इसको आपको कॉपी करना है, यहाँ पर आपको टाइटल चूज़ कर लेना है। यहाँ से मैं जॉर्जिया चूज़ कर लेता हूँ, साइज़ मैं इसका 64 रखने वाला हूँ एंड इसका कलर मैं यहाँ पर वाइट रखने वाला हूँ। इस प्रकार से यहाँ पर मैंने इसको सेट कर लिया। अब मुझे यहाँ पर सब हेडिंग को ऐड करना है, तो अगेन मैं चैट जीपीटी के ऊपर जाऊँगा एंड यहाँ पर मैं प्रॉम्प्ट टाइप कर दूँगा, please write sub heading for my website, और वेबसाइट का नेम यहाँ पर क्या है, प्योर कीटो एसेंशियल। तो इसने मुझे बहुत सारी सब हेडिंग बना कर दे दी है। अब आपको यहाँ से एक सब हेडिंग को कॉपी कर लेना है, जैसे कि इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। अगेन मैं यहाँ पर आता हूँ, यहाँ पर मैं इसको कॉपी एंड पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ से अगेन मैं इसको कॉपी करता हूँ, साइज़ में इसका 14 रख लेता हूँ, इसको मैं बोल्ड कर देता हूँ एंड इसको मैं यहाँ पर मिडिल में सेट कर देता हूँ। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपनी सब हेडिंग को भी ऐड कर लिया है। थोड़ा साइज मैं और उसको इंक्रीज़ कर देता हूँ ताकि थोड़ा प्रोफेशनल दिखाई दे। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपनी हेडिंग और सब हेडिंग को ऐड कर लिया है। अब मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ से मैं लार्ज बैनर इसको चूज़ कर लूँगा। अब मैं यहाँ पर कीटो की इमेज को ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं इमेज इसके ऊपर क्लिक करूँगा, अपलोड इसके ऊपर क्लिक करूँगा। नहीं, मैं यहाँ पर इसी के थ्रू इमेज लेना चाहता हूँ, तो मैं सेलेक्ट इसके ऊपर क्लिक करूँगा, गूगल इमेज इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर मैं टाइप कर दूँगा keto diet plan, keto diet plan. इस प्रकार से मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया है। आपके सामने बहुत सारी इमेजेस आ जाएंगी। अब आपको यहाँ से एक इमेज को चूज़ कर लेना है। जैसे एग्जांपल तौर पर मैं यहाँ पर इस इमेज को चूज़ कर लेता हूँ, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, इंसर्ट इसके ऊपर क्लिक कर दूँगा, तो हमारी इमेज यहाँ पर ऐड हो चुकी है। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपनी हेडिंग, सब हेडिंग और इमेज को ऐड कर दिया। अब हमें यहाँ पर अपनी वेबसाइट को एक्सप्लेन करना है, तो मैं यहाँ पर आऊँगा, टेक्स्ट बॉक्स इसके ऊपर क्लिक कर दूँगा। अगेन मैं चैट जीपीटी के ऊपर जाऊँगा एंड यहाँ पर मैं प्रॉम्प्ट टाइप कर दूँगा, please write a professional website description, I want to promote keto product at affordable price. तो इसने यहाँ पर मुझे मेरी वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन बना कर दे दिया है। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा इस प्रकार से। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा और यहाँ पर मैं इसको कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। अब आपको इसको कस्टमाइज़ कर लेना है, जैसे कि मैं यहाँ से कस्टमाइज़ कर लेता हूँ, इसको मैं कॉपी कर लूँगा, हेडिंग इसको चूज़ कर लूँगा, यहाँ से मैं जॉर्जिया चूज़ कर लूँगा, ठीक है, एंड बोल्ड कर दूँगा। कलर मैं इसके यहाँ पर रेड रखने वाला हूँ एंड इसको मैं मिडिल में सेट कर दूँगा। ओके, अब अगेन आपको यहाँ पर आना है, इसको आपको कॉपी कर लेना है इस प्रकार से, जैसे कि मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ।
एंड साइज़ में इसका यहाँ पर फोर्टीन रखने वाला हूँ। इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपनी वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन भी ऐड कर दिया है। अब मुझे यहाँ पर अपने प्रोडक्ट्स को ऐड करना है तो आपको यहाँ पर आना है, यहाँ से आपको थ्री इसको चूज़ कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर मैं तीन प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना चाहता हूँ। तो यहाँ से मैंने तीन हेडिंग्स को चूज़ कर लिया है, तीन इमेजेस को चूज़ कर लिया है। अब मैं यहाँ पर अपनी इमेज को अपलोड करूँगा जिसको मैंने ऐप सपोर्ट पेज के माध्यम से डाउनलोड किया है। तो मैं अपलोड इसके ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ से मैं अपनी पहली इमेज को ऐड कर दूँगा इस प्रकार से। अगेन मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ पर मैं अपने दूसरे प्रोडक्ट की इमेज को अपलोड कर दूँगा एंड इस प्रकार से इसको मैं यहाँ पर सेट कर दूँगा। एंड यहाँ से मैं तीसरे प्रोडक्ट की इमेज को अपलोड कर दूँगा एंड इस प्रकार से मैं इसको यहाँ पर सेट कर दूँगा। अब मैं यहाँ पर अपने प्रोडक्ट के नेम को ऐड करूँगा, जैसे कि मैं यहाँ पर जाऊँगा, यहाँ से मैं अपने पहले प्रोडक्ट के नेम को कॉपी कर लूँगा। तो यहाँ से इसको मैंने कॉपी कर लिया है, इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। ओके, अब मैं यहाँ पर अपने दूसरे प्रोडक्ट के नेम को ऐड करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, यहाँ से मैं अपने दूसरे प्रोडक्ट के नेम को कॉपी करूँगा। तो यहाँ से मैं इसके नेम को कॉपी कर लेता हूँ। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर मैं इसको कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। यहाँ पर मैं तीसरे प्रोडक्ट के नेम को ऐड करने वाला हूँ। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ से मैं तीसरे प्रोडक्ट के नेम को कॉपी कर लूँगा। तो यहाँ से मैं इसके नेम को कॉपी कर लेता हूँ एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पर मैंने तीनों प्रोडक्ट्स को ऐड कर दिया है। अब मुझे यहाँ पर ये नहीं चाहिए तो इनको मैं डिलीट कर दूँगा। आ, इसको मैं यहाँ पर डिलीट करने वाला हूँ एंड इसको मैं यहाँ पर डिलीट कर दूँगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपनी सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट कर ली है। अब मैं अपनी वेबसाइट के अंदर पेजेस को ऐड करने वाला हूँ। तो पेजेस को ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, पेजेस इसके ऊपर क्लिक करना है, प्लस इसके ऊपर क्लिक कर देना और यहाँ पर आपको अपने पहले पेज का नेम दे देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर कीटो मील प्लान इसके लिए पेज बनाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर टाइप कर दूँगा कीटो मील प्लान। ठीक है, देन डन, इसके ऊपर क्लिक कर देना। अब इसको आपको डिलीट कर देना है और यहाँ पर आपको अपना पेज क्रिएट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर अपने प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन को देना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर इसको ऐड कर दूँगा। यहाँ पर अगेन मैं अपने प्रोडक्ट की इमेज को अपलोड कर दूँगा। इस प्रकार से मैंने इसको अपलोड कर दिया है। इसको मैं इस तरीके से यहाँ पर सेट कर दूँगा। यहाँ पर मैं अपने प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन को ऐड करूँगा जो कि मैंने चैट जीपीटी के माध्यम से क्रिएट कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने कीटो मील प्लान के लिए डिस्क्रिप्शन क्रिएट कर लिया, मीन्स इसकी इन्फॉर्मेशन को क्रिएट कर लिया है। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी करूँगा। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ पर मैं इसको कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। यहाँ से मैं इसको थोड़ा सा सेट कर लेता हूँ, लाइक लाइक मैं इसको यहाँ पर थोड़ा सा एडिट कर लेता हूँ। तो इसको मैं कॉपी कर लूँगा। यहाँ से मैं टाइटल चूज़ कर लूँगा, यहाँ से मैं जॉर्जिया चूज़ कर लूँगा। इसको मैं बोल्ड कर दूँगा। कलर इसका मैं यहाँ पर रेड रखने वाला हूँ। इसके साइज़ को मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दूँगा, लाइक इसको मैं यहाँ पर फोर्टीन रखने वाला हूँ। ठीक है, एंड यहाँ पर मैं बाई नाउ के बटन को ऐड कर दूँगा। उससे पहले मैं थोड़ा सा इसको यहाँ पर एडजस्ट कर देता हूँ एंड यहाँ पर मैं बाई नाउ के बटन को ऐड कर दूँगा इस तरीके से।
ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने बाय नाउ के बटन को ऐड कर दिया है। इसको मैं यहाँ पर टाइटल रख लेता हूँ, इसको मैं यहाँ पर एरिया रख लूँगा, बोल्ड कर दूँगा एंड कलर मैं इसके यहाँ पर रेड रखने वाला हूँ एंड इसको मैं मिडिल में सेट कर दूँगा। अब इसके ऊपर मैं अपना एफर्ट लिंक ऐड करूँगा, तो मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ से मैं अपने एफर्ट लिंक को कॉपी कर लूँगा। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ पर मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर मैं अपने एफर्ट लिंक को ऐड कर दूँगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपना पेज क्रिएट कर लिया है। अब इस पेज को मैं अपनी मेन वेबसाइट से कनेक्ट करने वाला हूँ। मैं लाइक मैं इसको अपने होम पेज से कनेक्ट करने वाला हूँ। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा, लिंक इसके ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ पर आपको आपका पेज दिखाई दे रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना, अप्लाई इसके ऊपर क्लिक कर देना। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपने तीनों प्रोडक्ट्स के लिए पेज क्रिएट करना है, जिनको आपको इससे लिंक कर देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर ऑलरेडी अपनी वेबसाइट क्रिएट कर रखी है एंड यहाँ पर मैंने अपने पेजेस को लिंक भी कर रखा है। अगेन मैं इसको कॉपी कर लूँगा, इस पर क्लिक करूँगा और इसको मैं यहाँ पर लिंक कर दूँगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपनी कंप्लीट वेबसाइट क्रिएट कर ली है। जैसे आप यहाँ पर अपनी कंप्लीट वेबसाइट क्रिएट कर लें, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, पब्लिश इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट का नेम डाल देना है, जो भी आप इसका वेब एड्रेस रखना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर इसका वेब एड्रेस ये रखना चाहता हूँ, तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा इस तरीके से एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। देन पब्लिश इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और हमारी वेबसाइट यहाँ पर पब्लिश हो जाएगी। एंड दोस्तों, गूगल साइट के ऊपर वेबसाइट क्रिएट करने का सबसे बड़ा फ़ायदा यहाँ पर ये होता है कि गूगल साइट गूगल के ऊपर रैंक करता है, तो यहाँ पर आपकी वेबसाइट गूगल के ऊपर रैंक करेगी एंड वहाँ से भी आपको ट्रैफिक मिलना स्टार्ट हो जाएगा। पर गूगल से ट्रैफिक मिलने में आपको थोड़ा टाइम लगेगा, तो उस केस में आपको क्या करना है, उस केस में आपको अपनी वेबसाइट को जितना हो सके उतना सोशल मीडिया वेबसाइट्स के ऊपर शेयर करना है। जैसे कि आप अपनी वेबसाइट को लिंक्डइन के ऊपर, टम्बलर के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, मीवी के ऊपर, माइंड्स के ऊपर, इसके अलावा भी आपको यहाँ पर बहुत सारी वेबसाइट्स मिल जाती हैं जिनके ऊपर आप अपनी सिंगल पेज वेबसाइट को प्रमोट कर सकते हैं और इसके माध्यम से आप यहाँ पर बहुत सारा ऑर्गेनिक ट्रैफिक प्राप्त कर सकते हैं। एंड दोस्तों, इन वेबसाइट्स के ऊपर ऑलरेडी मैंने डिटेल वीडियोस बना रखी है। सिंपली आप हमारी free traffic for affiliate marketing की प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। इन वेबसाइट्स को आप यहाँ पर एक्सप्लोर कर सकते हैं और आप अपनी वेबसाइट को प्रमोट कर सकते हैं। आई होप आपको आज का मेथड समझ आया होगा कैसे आपको मल्टीपल प्रोडक्ट्स की वेबसाइट क्रिएट करना है, वह भी आपको समझ में आएगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को शेयर व सब्सक्राइब करें एंड कम से कम इस वीडियो को हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।